C I E T N C E R T पेश करते हैं दर्जा चार की दरसी किताब हमारे Aas Pass का बाब दस। Hu Tu Tu Hu Tu Tu, सफ़ा सतहत्तर। यहाँ एक तस्वीर दी गई है जिसमें कुछ लड़कियाँ कबड्डी खेल रही हैं। Hu Tu Tu Hu Tu Tu Hu Tu Tu Hu Tu Tu. Out out. पाले के एक तरफ़ खड़ी लड़कियाँ ज़ोर से चिल्लाईं। Hu Tu Tu Hu Tu Tu Hu Tu Tu, यहाँ से पकड़ो। Hu Tu Tu Hu Tu Tu, टांग से पकड़ो। अरे टांग टांग, अरे टांग, उसकी टांग पकड़ो। Hu Tu Tu Hu Tu Tu, वसुधा तुम यहाँ आओ, तुम उसको यहाँ से पकड़ो। अरे ध्यान रखो कि श्यामला का हाथ लकीर को न छू ले, उसका हाथ पकड़ो। Hu Tu Tu Hu Tu Tu, ओह उसने छू लिया, उसने लकीर को छू लिया है। आउट आउट आउट, सब आउट सब आउट। हो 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 हो, तुम्हारी तो पूरी टीम आउट हो गई। हो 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 हे, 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 हे। सफ़ा अठहत्तर। यहाँ एक तस्वीर दी गई है जिसमें तीन लड़कियाँ कबड्डी के दौरान एक गिरी हुई लड़की को पकड़े हुए हैं। ये लड़कियाँ क्या कर रही हैं? ये चिल्ला रही हैं, आउट आउट आउट। साफ ज़ाहिर है कि ये एक खेल खेल रही हैं। तुम इस खेल को क्या कहते हो? छद्दो गड्डू, हुतूतू, छू किटकिट या डूडू या कबड्डी या कुछ और? जब छह लड़कियों ने श्यामला को घेर कर पकड़ लिया, किसी ने उसकी टांगें पकड़ी और किसी ने उसके बाजू, जबकि एक लड़की ने उसको कमर से पकड़ लिया। लेकिन श्यामला कहाँ हिम्मत हारने वाली थी। उसने अपने आप को घसीटा और किसी तरह मरकज में बनी लकीर को छूने में Kamiyab हो गई। जब श्यामला ने लकीर को छू लिया तो मुखालिफ टीम की सारी लड़कियाँ उसको पकड़े हुए थीं, चुनांचे वो सारी की सारी आउट हो गईं। लेकिन रोजी बहस करने लगी कि श्यामला ने दरमियान में एक बार सांस तोड़ दी थी, इसलिए उसकी टीम आउट नहीं हुई है। श्यामला ने जोर देकर कहा कि ये सही नहीं है। उसने कहा कि अगर उसने सांस ली तो लड़कियाँ उसको पकड़े क्यों रहीं? वहाँ खूब बहस हुई। आखिरकार श्यामला जीती। बराए उस्ताद, इस खेल की मदद से बच्चों की तवज्जो इस तरफ मबजूल कराएँ कि खेल की तरह ही ज़िंदगी में भी कुछ अहम उसूल बनाते हैं ताकि तमाम काम सही तरीके से अंजाम पाएँ। हमारे आपसी इख्तिलाफात और झगड़े होते हैं और हम उनको खुश उसलूबी से सुलझाते भी हैं। सफ़ा उनासी।
जब बच्चे कबड्डी खेलते हैं तो एक टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? जब श्यामला ने लकीर को छू लिया तो कितने खिलाड़ी आउट हो गए? जब खेल के दौरान कोई इख्तिलाफ या झगड़ा हो जाए तो तुम लोग उसे सुलझाने के लिए क्या करते हो? कबड्डी का खेल। तो इस तरह का है कबड्डी का खेल। धक्का देना और खींचना, चीखना, चिल्लाना, घसीटना और ज़मीन पर गिर जाना। ये एक शोर शराबे वाला खेल है, फिर भी इसके बहुत सारे कायदे हैं। मज़ा भी खूब आता है और वर्जिश भी खूब हो जाती है। अपनी सांस रोक के मुतवातिर कबड्डी कबड्डी कहते रहना और साथ साथ मुखालिफ टीम के खिलाड़ियों को छूने की कोशिश करते रहना। इतनी बहुत सी चीज़ें कबड्डी में करना होती हैं। जब तक तुम सांस रोके रख सको, तब तक तुम ऐसा कर सकते हो। इस खेल में तुम्हें अपने जिस्म और दिमाग दोनों का ही इस्तेमाल करना होता है। तुम्हें खिलाड़ियों को खींचने या रोकने के लिए अपनी ताकत का इस्तेमाल करना पड़ता है। इसके साथ ही साथ तुम्हें सोचना होगा कि दूसरी जानिब कैसे दाखिल हो सकें। तुम्हें फैसला करना होगा कि किसको छूकर फ़ौरन वापस आ जाना है। अगर तुम पकड़े जाओ तो किस तरह मरकज़ में बनी लकीर तक पहुंचोगे। बराए उस्ताद, आप इस मौजू पर एक मुबाहिसे का इनेकाद कर सकते हैं कि खेल कूद में भी अक्सर औक़ात बच्चों के दरमियान जिन्स, ज़ात और तबक़े की बुनियाद पर तफरीक की जाती है। सफ़ह अस्सी। कोशिश करो कि तुम अपनी सांस रोक कर कबड्डी कबड्डी कहते रहो। तुम कितनी बार ये कहने में Kamiyab हो सके? जब तुम कबड्डी खेल रहे हो तो इसको कितनी बार कह सकते हो? क्या कोई फ़र्क महसूस हुआ? अगली मर्तबा जब तुम कबड्डी खेलो तो अपना ध्यान अपनी टांगों, हाथों और आँखों पर मरकूज रखो। तुम महसूस करोगे कि आँखों, टांगों और बाजुओं का अच्छा तालमेल रखना ज़रूरी है। अपनी कॉपी में तस्वीर बनाकर ये दिखाओ कि श्यामला ने पूरी की पूरी मुखालिफ टीम को एक ही बारी में आउट करने में कैसे कामयाबी हासिल की। खेलों में आउट हो जाने के क्या मानी होते हैं? कबड्डी में कोई कब आउट होता है? कुछ खेलों में ये बहुत ज़रूरी होता है कि खिलाड़ी को छुआ जाए। मसलन खो खो के खेल में तुम आउट हो जाते हो अगर तुम्हें कोई छू लेता है। ऐसे कुछ खेलों के नाम बताओ जिनमें ये बहुत अहम होता है कि खिलाड़ी को छू लिया जाए। कबड्डी में पूरी की पूरी टीम आउट हो गई थी क्योंकि श्यामला ने लकीर को छू लिया था। और कौन से खेल हैं जिनमें दरमियानी लकीर बहुत अहम होती है?
और कौन से खेल होते हैं जिसमें खिलाड़ियों के साथ साथ तुम्हें कुछ चीज़ें या रंगों को छूना पड़ता है? बराए उस्ताद, ऊपर के बॉक्स में दी गई सरगर्मियाँ सिर्फ़ उस्ताद या किसी बड़े शख्स की निगरानी में की जानी चाहिए। सफ़ा इक्यासी। क्या तुम कबड्डी खेलती हो? तुम्हारे स्कूल में लड़कियों की कबड्डी टीम है? और कोई घर से बाहर खेलने वाला खेल? क्या तुम सोचते हो तुम्हारी दादी अम्मा जब तुम्हारी उम्र की थीं तो कबड्डी खेलती थीं? उनसे दरियाफ्त करो। क्या तुम्हारे इलाके में लड़कियाँ कबड्डी या कोई बाहर खेले जाने वाला खेल खेलती हैं? अगर वहाँ लड़कियाँ हैं लेकिन वो खेलती नहीं, तब उनके न खेलने की क्या वजूहात हैं? गुफ्तगू करो। यहाँ कर्णम मल्लेश्वरी की तस्वीर दी गई है। लिखा है, कर्णम मल्लेश्वरी। क्या तुमने उनके बारे में सुना है? कर्णम मल्लेश्वरी एक वज़न उठाने वाली खिलाड़ी हैं। वो आंध्र प्रदेश में रहती हैं। उनके वालिद पुलिस के एक सिपाही हैं। जब वो 12 साल की उम्र की थीं, तब से मल्लेश्वरी ने वज़न उठाना शुरू किया। अब वो 130 किलोग्राम तक का वज़न उठा लेती हैं। कर्णम ने बैनुल अक़वामी सतह पर 29 तमग़े जीते हैं। उनकी चार बहनें भी वज़न उठाने की मश्क करती हैं। तीन बहनों की एक कहानी। यहाँ एक तस्वीर दी गई है। इस तस्वीर में तीन ख़वातीन नज़र आ रही हैं। क्या ये आमसी दादियाँ नहीं लग रही हैं? लेकिन ये मुख्तलिफ़ हैं। ये तस्वीर तीन बहनों ज्वाला, लीला और हीरा की है। ये मुंबई में रहती हैं। ये तीनों ही कबड्डी खेला करती थीं और दूसरों को भी खेलना सिखाती थीं। ज्वाला बताती हैं, जब हम छोटे थे तो लड़कियों को ये खेल खेलने की इजाज़त नहीं थी। लोगों का ख्याल था अगर लड़कियाँ ऐसे सख्त खेल खेलेंगी तो कोई उनसे शादी नहीं करेगा। उन्होंने ये भी कहा कि लड़कियों को कबड्डी खेलने के लिए लड़कों के कपड़े पहनने पड़ते थे। सफ़ा बयासी। इसी वजह से वो लड़कियों को कबड्डी खेलने से मना करते थे। जब ये बहनें छोटी थीं, तब उनके वालिद का इंतकाल हो गया था। उनकी वालिदा और मामू ने उनकी परवरिश की। दोनों मामू कबड्डी और खो खो खेला करते थे। उन्होंने तीनों बहनों की कबड्डी खेलने के लिए हौसला अफजाई की। ज्वाला और लीला अपने तजर्बात के बारे में बताती हैं। तकरीबन पचास साल कबल जब हमने कबड्डी खेलना शुरू किया तो लड़कियों को ऐसा मौका कभी नहीं मिलता था कि इस खेल को खेलें।
वालिदैन इस खेल को खेलने की इजाज़त नहीं देते थे, लेकिन हमने हमेशा महसूस किया कि हमें खेलना चाहिए और मेरे मामू और वालिदा ने हमेशा हमारी हिमायत की। हम तीनों ने खेल को सीखा और कुछ और लड़कियाँ भी हमारे साथ शामिल हो गईं। हमने एक कबड्डी क्लब कायम किया जो आज तक चल रहा है। उन दिनों की याद। लीला और हीरा अभी बहुत जोश में आ जाती हैं जब वो अपने मैचों के बारे में बातें करती हैं। वो बताती हैं किस तरह तकरीबन हारते हारते उन्होंने कुछ मैचों को जीता था। ये सिर्फ उनकी ज़बरदस्त क़ुव्वत इरादी की वजह से ही मुमकिन हो सका था। उन मैचों के दौरान कुछ बहुत दिलचस्प बातें होती थीं। एक मर्तबा एक बहुत बड़े मैच के सिलसिले में उनको दूसरे शहर जाना पड़ा। लीला बताती है, मैच साढ़े छः बजे शाम में शुरू होने वाला था। हम तीन से छः तक की एक फ़िल्म देखने चले गए। हमने सोचा कि हम मैच के लिए सही वक्त तक पहुँच जाएँगे। जैसे ही फ़िल्म शुरू हुई, हमने महसूस किया कि कुछ शोर और गड़बड़ सी है। ये हमारे मामू की वजह से हो रही थी। वो एक टॉर्च की मदद से हमें हॉल में तलाश कर रहे थे। जब हम उन्हें मिल गए तो उन्होंने सिनेमा हॉल में ही हमें ज़बरदस्त डांट पिलाई। इन बहनों को कबड्डी की वजह से बहुत सी परेशानियों का सामना करना पड़ा, लेकिन इसने उनके लुत्फ़ और मज़े को कम नहीं होने दिया। बराए उस्ताद, इन मिसालों का इस्तेमाल करके बच्चों का ध्यान इस हकीकत की जानिब मबजूल कराएँ कि बहुत सी लड़कियाँ मसावी तौर पर खेलों में हिस्सा लेने के लिए मौका नहीं पातीं। बच्चों से दरियाफ़्त करें वो अपनी वालिदा के भाई को क्या कहते हैं। सफ़ा तिरासी। सबसे छोटी बहन हीरा कबड्डी की कोच बन गई हैं। उनकी दुआ है कि तुम्हारी तरह और बहुत से बच्चे बहुत से खेल खेलें और लुत्फ़ उठाएँ और ख़ास तौर पर कबड्डी से। क्या तुमने किसी कोच यानी उस्ताद से कोई खेल खेलना सीखा है? क्या तुम किसी को जानते हो जिसने खेल किसी कोच से सीखा हो? गुफ्तगू कीजिए। कोच कैसे सिखाता है? एक कोच किस तरह एक खिलाड़ी को मश्क कराता है? तुम्हारे ख्याल से खिलाड़ियों को कितनी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है? क्या तुमने कभी अपने पसंदीदा खेल के लिए अपना क्लब कायम करने के बारे में सोचा है? तसव्वुर करो कि पंद्रह बच्चे खो खो खेलने के लिए दो टीमें बनाना चाहते हैं। दोनों टीम में बराबर की तादाद में यानी सात सात खिलाड़ी हो गए। फिर एक खिलाड़ी बाकी रह जाएगा। अगर ऐसा होता है तो तुम क्या करोगे? क्या तुम कभी एक्स्ट्रा खिलाड़ी बने हो? इसके बारे में लिखो।
हर एक खेल के कुछ उसूल होते हैं। खेल उन्हीं उसूलों के मुताबिक खेला जाता है। हमें देखना चाहिए कि अगर उसूल को बदल दिया जाए तो क्या होगा। मसलन, क्रिकेट में विकेट पर से गिल्लियों के गिरने पर बल्लेबाज आउट हो जाता है। सोचो, अगर ये उसूल हो कि एक बार में अगर तीनों विकेट गिर जाएं तो पूरी टीम आउट हो जाएगी, क्या खेल में मज़ा आएगा? कोशिश करो और इस उसूल के साथ क्रिकेट खेलो। इस तरह कुछ और खेलों के लिए भी उसूल बनाओ और उनके मुताबिक खेलो। अभी आप सुन रहे थे दर्जा चार की दरसी किताब हमारे Aas Pass का बाब दस। आवाज़ मोइनुल हसन नियाज़ी।
तकनीकी नियंत्रण बटी लैंगलिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग जगबंधु जाना, निर्माण एवं निर्देशन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.